जैने दोस्तों मेरा नम्बावरामदास और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल दद्दा की खरी-करी नूमेवात से बड़े चौंकाने वाले समाचार मिल रहे हैं सबसे पहले तो ये बात का खुलासा हुआ है कि नूमेवात में कोई दंगा हुआ नहीं था वो तो RSS BJP विश्म हिंदु परशत और बजरंग दल वालों ने शूटिंग कराई थी आई शूटिंग मतलब कुरा इत्वाद स्टेज मैनिस्ट वो तो फिल्म बनाई गई थी अथा कोई दंगा नहीं हुआ और नूमें किसी ने किसी पर पत्थर कोई नहीं बरसाए तो कुछ लोग आपस में पत्थर कैच कैच खेल रहे थे तो हिंदुओं ने हर पत्थर के आगे जान बुच के दिस्रणा दिया जैसे दो लड़के आपस में दूर दूर खड़े हो के पत्थर कैच कैच खेल रहे थे और भिंदुओं के लड़के जाते थे और उस पत्थर के आगे अपना फिर अड़ा देते थे और बाकी नू में कोई गाड़ी गुड़ी नहीं जलाई गई नू के किसी आदमी ने पत्थराव नहीं किया नू के किसी छट से पत्थर नहीं फेके गए नू में तो गंगा और जमना की भाईचारे की नदियां नाले समंदर हिलोरे ले रहा था नदियां बह रही थी और जो गाड़ियां जली है वो अपने आप जल गई थी शायद उनका आप खुदी पट्रोल लीट कर गया होगा और कोई किसी किसम का दंगा नहीं हुआ ऐसा हमारे बहुत सारे पत्रकार मित्र और नू के लोकल लोग बता रहे हैं को लोगों ने पूछा यह जो लूग पत्राव हो अधि थे और आखिर जो च्छेलोग मरे बोले थैं वह शायद मंगल गरह से कुछ लोग आये थे तो मंगल ग्रह वालों ने अगर होतकता है कुछ थोड़ा बहुत कर दिया कर दिया नू वाले तो इतने शरीफ हैं कि नू वालों ने कुछ नहीं किया यह लेटेस्ट डेवलप्मेंट है इंडियन मीडिया जो मेंस्ट्रीम मीडिया है उसकी रिपोर्टिंग यहीं बता रही है कि ना जी यहां कोई पत्थर नहीं चला हुआ हम तो जी इतने सालों ते बहुत प्यारते रहते आ रहे हैं और हमारे माननीय न्याय दिशों ने स्वतर संग्यान लेते हुए जो डिमॉलिशन की कारवाई दंगाईयों के उपर चल रही थी तो दंगाईयों के पक्ष में खड़े होकर हमारे माननीय उच्च न्यायले ने बुल्डोजर पर रोग लगा दी है और हमारा मेडिया रो रो के चिला चिला के यह रिपोर्टिंग कर रहा है कि निरीह मासूम बेचारे नुह मेवात वालों को बेवजह भाजपा की जालिम सरकार परेशान कर रही है अच्छा एक दूसरी बात यह निकल के आई कि आज तक जितने भी दंगे हुए हैं इस देश में उन सब का दोशी कोई न कोई मोनु माने सर है हमारे बिचारे बाइजान लोग तो इतने मासूम है कि वो तो कोई दंगा करते ही नहीं वो तो बढ़काऊ भाषण कोई मोनु माने सर हर दंगे का एक मोनु माने सर यह डोण लेते हैं और फिर उसके बाद उस दंगे को जस्टिफाई करते हैं कि कि चूकी मोनु माने सर ने एक वीडियो बनाई थी इसलिए हमने 120 गाडियां फूंक दी चूकी मोनु माने सर ने कहा था कि तुम मेरे साले मैं तेरा जीजा बिट्टू बजरंगी ने कहा था कि तुम मेरे साले हो मैं तेरा जीजा आ जीजा हूं मैं जीजा जी आपके घर आ रहे हैं स्वागत नहीं करोगे ऐसी एक वीडियो बनाई थी इसलिए हमने पूरा नू जल आउमगार्ड मार दिये क्यों क्योंकि देर रिजम मोनु माने सर तो सब बात यह कि आज तक जो इतिहास रहा है इनका दंगों का तो मेरा यह मानना है कि हर दंगे का मोनु माने सर बिटा बाद में आना ठीक है हर दंगे का एक मोनु माने सर खोज लेना चाहिए और यदि मोनु माने सर के बहाने ही दंगे होंगे और मोनु माने सर भी आपने खुदी इनवेंट करना है तो ठीक है तो हमारे साब हमारा मेंस्ट्रिम मेडिया खुल के दंगाईयों के पक्ष में खड़ा हो गया है, पूरे मेवात को, पूरे नूह को क्लिंचिट दे दी गई है, जो भी गलती थी वो उन दो हजार हिंदुओं की थी, जो उस शुबायात्रा में शामिल थे, जो भी गलती थी, उन तीन-चार हजार हिंदुओं की थी, जो अपनी जान बचाने के लिए उस शिव मंदर में जाके छप गए थे, जो भी गलती थी, उस हर्याना पुलिस की थी, जिसने आज से तीन महिना पहले, साइबर क्राइम्स, साइबर स्कैम्स पर जो क्रैकडाउन हर्याना पुलिस ने किया था, उस वज़े से हमको इंस्टिगेट किया गया, कि हम पूरे नू को आग लगाते हैं, ये रेटॉरिक, ये जो प्रोपगैंडा इस समय पूरे देश में चल रहा है, और पूरी बेशर्मी के साथ दंगाईयों को डिफेंड किया जा रहा है, मतलब आप मेंस्ट्रीम मीडिया का कोई भी चैनल, कोई भी प्रवक्ता उठा के देख लिजिए, वो इस दंगे के लिए मोनु मानेसर को दोशी मानता है, और हमारे रवीश कुमार जी ने तो बकाइदा पूरी कविता लिखती है, मतलब मोनु मानेसर ने चोकी एक वीडियो बनाई थी, चोकी मोनु मानेसर काउ विजिलैंटे है, जबकि मोनु मानेसर के उस दिन गुड़गान के उस तौरी, नो की उस लोकेशन पर मुझे ऐसे बताया गया कि पुलिस इंवेस्टिकेशन में पाया गया, कि वह वहाँ था ही नहीं, और इसके अलावा अब तक की जो इन्वेस्टिकेशन होई है, अब तक की जो बाते सामने आई हैं, कि दंगा पूरी तरह वेल प्लेंट था, पूरी तरह बाकायदे स्वचाले थथियार मंगाए गये थे, दंगे के रूट पर पहले से घरों की छटों पर पत्थर मंगा के रखे गये थे, और हर गाहों से दस, बीस, पचास लोग बाकायदा बुलाए गये थे, दोहजार से ज़्यादा ऐसे वीडियो थें, जिनका विश्कलेशन है, रेनेपलिस कर रही है, जिसमें लोगों का आहवाहन किया गया था, उस दिन नुह में आओ, बकायदा पेट्रोल बम्स बरामत किये गए हैं, सुचालित हत्यार बरामत किये गए हैं, ऐसे वीडियो थें, जहां नुह के अगल बगल वाली पहाड़ियों से, पुलीस बलके ऊपर फाइरिंग की गई है, और उसकी वीडियो थें, एक और बहुत जवरदफ्त प्रपगेंडा, एक नेरेटिव चलाया जा रहा है, कि ये देखिए, बजरंग दल वाले स्वचालित, पुलिस के साथ, स्वचालित हत्यारों से फाइरिंग कर रहे हैं, जबकि फैक्ट ये है कि वो पुलीस फोर्ची थी, और सिविल कपडों में पुलीस के साथ काम कर रही थी, वो पुलीस के लोग ही हैं, बकायदा पुलीस इसका स्वच्टिक रण जारी किया है, परन्तों इसके बावजूद, पुलीस फोर्स में सेविल वर्दी में स्वचालित हत्यार लिए लोगों को बजरंग दल का कारेकरता बताकर ये प्रूव करने के कोशिश की जा रही है, कि असल में तो फैरिंग बजरंग दल के लोगो खुल के खड़े हो जाएंगे और दंगा करने वालों को डिफेंड करेंगे बेशर्मी पे और उनके दंगे को जस्टिफाई करेंगे कि चूंकी प्रवोग किया गया, इसलिए इतना बड़ा दंगा हो गया, और प्रवोग किया गया, कि एक वीडियो बना दी गी, जिसमें क चीजा का स्वागत नहीं करो गया, एक वीडियो के लिए आपने इतना बड़ा दंगा कर दिया, और उसके बाद पूरा समाज कितनी बेशर्मी से कह रहा है, कि ना जी ना, यहां तो कोई पत्थर ही नहीं चला, हमने कोई पत्थर नहीं चलाए, आप नूँ के एक भी आदम कि मुझे यह नहीं सुन सकते, कि हाँ भई इसी समाज के लोग थे, हमारे ही लड़के थे, जिन्नों ने पत्थर बाजी किया, जिन्नों ने दंगा किया, और दंगा कोई दस-बीस मिनट नहीं चला है, पूरे आठ घंटे चला है, एक सो बीस गाड़ियां यूँ हो, ऐसे च तुसर बात यह कि, एक मीडिया का वर्ग है और एक पॉलिटीशियन का वर्ग है, जो कि खुल के दंगाईयों के पक्ष में खड़ा हो गया, मिलोड ने स्वत्य संग्यान ले लिया है, और मिलोड का यह मानना है कि यह सिर्फ और तिर्फ एक वर्ग को प्रताड़ित करने के लिए डिमॉलिशन ट्राइब चलाई जा रही है, हो सकता है, पॉसिबल है, और हो सकता है कि पुलीस ने जो कानूनी तरीका है, उस पूरे तरीकों को फॉल्लू न किया गया होगा है। परतु यूपी के अनुभव से हमने जो सीखा है, वो यह है कि आप चाहे जितने रिस्ट्रिक्शन्स लगा लिए, आप पुलिस और प्रशासन को काम करने से मिलोड रोक नहीं पाएंगे, प्रशासन के पास इतनी असीमित शक्तियां होती हैं, इतने तरीके होते हैं, इतने हत्कंडे होते हैं, कि यदि वो ठान ले कि उसने गुंड़ा ऐलिमेंट को और धंगाईयों को सुधारना है। मैं किसी एक वर्क की बात नहीं कर रहा हूं, मैं दंगाईयों की बात कर रहा हूं, मैं गुंडे बदमाशों की बात कर रहा हूं, मैं उन लोग की बात कर रहा हूं, जो परललल गवर्मेंट सलाते हैं। मैं उनलों की बात कर रहा हूं जिन्नों ने घेटों में रहते हुए एक मिनी पाकिस्तान क्रिएट कर दिया है देश में जगे जगे और यदि प्रशासन ठान ले कि इनको ठिक करना है तो कर देगा कोई मिलोर्ड नहीं रोक पाएगा और तब जब की पूरा शहर ही अवैद तरीके से बता हुआ है पूरे शहर पूरी मतलब मेडिकल कॉलेज के सामने पूरी मार्केट ही अवैद जबर्दफ्ती सरकारी जब इन पर कब्जा करके बनाई गई थी तो हर्याणा में पहली बार खटर सरकार ने थोड़ी सी स्पाइन शो की है कि हाँ हम केचवे नहीं है हमारे अंदर भी रीड की हड़ी है और अब सवाल यह पैदा होता है कि सर यह इसकी पूरे इस दंगे की और इस पूरी कारवाई की टाइमिंग को लेके भी न बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं और समाज के कुछ वर्गों की जो प्रत्क्रिया सामने आई है उससे एक बात समझ में आ गई है कि कुछ वर्गों में कंफ्यूजन है कि दंगाईयों का समर्थन करें या पीडितों का समर्थन करें जिन्होंने दंगा किया उसको प्रोटेक्ट करें या जो दंगे में पीडित थे उसको उसका पक्ष लें तो यहां पर सीधे सीधे एक लकीद खिश दी गई है कि एक तरफ कॉंग्रेस समर्थक लोग हैं जो खुल के दंगाईयों के पक्ष में खड़े हो गए हैं और एक तरफ बाकी समाज है जो दंगाईयों के विरोध में और जो तक जांच होई है उसमें ऐसा बताया गया है कि दंगाई बहुत काईदे से प्लैन करके किया गया है और आगे-आगे जैसे जांच होगी और बाते सपस्ट होती जाएंगी बहुत सारी बाते अभी चुकी अभी अंडर प्रॉसेस हैं इसलिए उन सब का खुलासा करना उचित नहीं है परन्तु फिलहाल फौरी तोर पे बेशक बुल्डोजर रुक गए है पर बहुत दिन रुकेंगे नहीं बुल्डोजर दर जिस शहर में एक बार चलना शुरू हो गया तो मिलॉड कब तक बचाओगे जब पूरा शहर ही अवैद है और पूरा शहर ही सरकारी जमीन पे कबजा करके बना है और पूरा शहर ही हाथों में पत्थर लिए घुम रहा है तो मिलॉड कब तक बचाओगे हम भी देखेंगे कब तक बचाएंगे तो जैसे ही नई डेवलपमेंट होती है नू की हम इस पर चर्चा करेंगे अगले वीडियो में फिरते मिलते हैं आज के लिए इतना ही बहुत दों धन्यवाद थैंक्यू वेरी मच्छ